इस वीडियो में हम राजस्थान जी के लेब असिस्टेंट दोहजार गुनिस में आए पेपर को हल करेंगे बीर सक्साई, बलवन्द विलास, राम रंजाट, बंस वासकर और इसके अलावे इनके अन्य ग्रन्त हो रहे छंद मयूक, उमेद सिंग चरित्र और बुद्धि सिंग चरित्र इनके लेखक कौन है तो इनके लेखक है सूर्यमल मिश्रण तो बीर सक्साई, बलवन्द विलास और राम रंजाट के लेखक है सूर्यमल मिश्रण पूंदी नरेश के महाराव राम सिंग के दरवारी कभी सुर्यमल मिस्रण थे पिंगल भासा में ये ग्रंत लिखा था अगला है भागोर भागोर प्राचिन सब्वता है और ये भीलवाडा जिले की कोठारी नदी के काठे पर इस्तित है मेनाल में सुहेल इस्वर सिम मंदिर का निर्मान किस चोहान सासक ने करवाया था तो मेनाल में सुहेल इस्वर सिम मंदिर का निर्मान प्रतिवीराज सेकिंड ने करवाया था तो मेनाल के सिम मंदिर का निर्मान प्रतिवीराज सेकिंड ने करवाया था और इस मंदिर को हम मिनी खजराओं भी कहते हैं और ये 11 सदी में इसका निर्मान हुआ था मेनाल मेनाल सिव मंदिर चित्तोडगड जिले में है और ये चित्तोड से 90 किलोमेटर दूर है और टॉंक से 70 किलोमेटर दूर है कौन सा अभी लेख मंदौर के प्रतिहारों के इतियास की जानकारी देता है तो मंदौर जोदपुर जिले में रेलवे स्टेशन से 9 किलोमेटर दूर है और ये है प्रतिहारों के इतियास की जानकारी देता है मंदौर का सिलालेख है गटियाला का अभी लेख तो गटियाला अविलेख मंडोर के प्रतिहारों के इतियाश की जानकारी देता है कौन से सासक ने अकवर से वेवाहिक संबंद इस्ताफित नहीं किये तो अकवर से वेवाहिक संबंद इस्ताफित करने वाले हैं आमेर के भारमल, जैसलमेर के रावल हरराय और बीका नेर के राव कल्यानमल इन्होंने अकवर से बेवाईक संबंद इस्थापित किये थी लेकिन रन थंबोर की राव सुरुजन हाडा ने अकवर के साथ बेवाईक संबंद इस्थापित नहीं किये हवा मेहल में पाच मंजिल है पहली मंजिल है सरद मंजिल दूसरी रतन मंजिल तीसरी विचित्र मंजिल चोथी है प्रकास मंदिल और पाँच मेहल सबसे उपर यूपर चट के उपर जो मंजिल है वो है हवा मेहल यानि स्थापित हवा मंदिल है तो इस तरह से नीचे से उपर जाता है तो सलसे पांच में है हवा मंदिर तो इस एक्जाम में रत्न मंदिर को ही पहली मंदिर माना गया है लेकिन पहली मंदिर सरद मंदिर है अफीम से संबंदित रोयल कमीशन निम्न मैंसे किस बर्स में राजस्थान आया था तो रोयल कमीशन राजस्थान में आया था अठारा सु तिराणवे इस्वी में बेगु किशान आंदोलन बेगु किशान आंदोलन चित्तोडगड जिला यानि मेवाड में बेगु नामकिस्तान पर होता है और इसका नेतरत्व करते हैं राम नारेन चौधरी बेगु किशान आंदोलन का नेतरत्व करते हैं राम नारेन चौधरी बगत आंदोलन बगत आंदोलन किसके दुआरा प्रारंब किया गया बगत आंदोलन राजस्थान के डूंगरपर बेबासवाड़ा जिले में बील जन्जाति में सामाजिक जागरती उत्पन करने के लिए सुरू किया गया था और इसकी सुरूआत की थी गुरू गोविंद गिरीने और इनकी सिस्यों को बगत कहते थे इसलिए बगत आंदोलन कहलाया मत्स संग का कौन सा राज्य जन्ता के बहुमत के आधार पर उत्तर प्रदेश के साथ बिलीनी करने के लिए तयार हो जाता है तो मत्स संग में ये चारो ही जिले आते हैं चारे जिले हैं और इसमें धोलपुर जिला उत्तर प्रदेश के साथ है बिलीनी करने के लिए तैयार हो जाता है जनता की बहुमत से मई 1947 को कालिवाई अपने अध्यापक को मुक्त कराने के दोरान पुलिस की गोलियों द्वारा भून दी गई बहक किस जिले की थी कालिवाई डूंगरपुर जिले की थी राजस्थान में स्टंतरता आंदोलन के दोरान गिरफतार होने वाली राजस्थान की पहली महिला कौन थी तो राजस्थान की पहली गिरफतार होने वाली महिला है अंजना देवी चौधरी अंजना देवी चौधरी राजस्थान लोक सेवा संग के कार्य करता राम नारण चौधरी की पत्नी थी और बिजोलिया और बेगु किसान आंदोलन का नेत्रत्व बेजोलिया और बेगु किसान आंदोलन में महिलाओं का नेत्रत्व करने वाली ये महिला थी अंजना देवी चौधरी और इन्होंने मेवाड और बूंदी की महिलाओं में राष्टेता और देस्प्रेम की भावना जागरत की थी और इन्होंने 500 महिलाओं का नेतरत्र किया था अब हमें सही युग्म का चैन करना है, मिलान करने है जसनाथी संपरदाय जसनाथी संपरदाय की प्रमुक पीठ है, बीका नेर के कातरिय सर में है जसनाथी संपरदाय के लोग ददक्ते अंगारों पर अगनी नट्य करते हैं और इसके अनियायों के संक्या अनियायों के लिए चत्तिस धर्म नियम है सीतला माता का मंदिर जैपुर के चाक्सों में है जम्भो जी जम्भो जी विस्नोई संपरदाय के परवर्टक है और इनकी प्रमुप पीठ बीका नेर के नौखा के मुकाम तालबा में है बीका नेर के नौखा के मुकाम तालबा में है विस्नोई संपरदाय के 29 नियम है जीन माता जीन माता ये सीकर जिले के रैवासा में है इसका मंदिर जीन माता का राजस्थान की कौन से छेतर में चैतर सुकल पंचमी को गुलावी गंगोर मनाई जाती है सभी छेतरों में तीज को गंगोर मनाई जाती है चैतर सुकल तीज को लेकिन चैतर सुकल पंचमी को गंगोर मनाई जाती है वो राज संबंद जिले के नात द्वारा में मराई जाती है यानि कि सारी जितने भी इस्तरी पुरोस हैं वो गुलावी कपड़े पहनते हैं नात द्वारा में अगला है संत पीर साहली और तुगनगीर ने 400 साल पहले मेवाड में किस क्यालगी रचना की थी मेवाड की राजाओं का बखान करने के लिए एक ख्याल की रचना की थी 400 साल पहले जिसको तुर्रा कलंगी ख्याल कहते हैं निम्ल लिखित मैंसे कौनसा एक राजास्थान का मंदिर सही सुमिलित है तो सही सुमिलित करना है एक लिंग जी का मंदिर एक लिंग जी का मंदिर है उद्यपुर जिले में सूर्य मंदिर सूर्य मंदिर है जैपुर जिले में है जैपुर जिले के आमीर में है सूर्य मंदिर माउन्ट आबू पर है आबू परवत पर ओशिया ओशिया जोदवर में है करणी माता मंदर करणी माता मंदर बीका नेर के देश नौक में है तो इसका ओप्सण डी सही हो जाएगा राजस्थान में अजमीर के बिले के समय बहां का मुख्य मंतरी कौन था तो राजस्थान में यानि राजस्थान का एकी करण हुआ तो अजमीर केंदर सासित प्रदेश था तो अजमीर को सात्यमी चरण में मिलाया गया था और उस समय अजमीर का मुख्य मंतरी था हरी भाव उपाद्या है था अरी भाव उपाद्या है कोटा में 1857 के विद्रोह का नेता कौन था तो कोटा में 1857 के विद्रोह का नेता जै दयाल था जै दयाल ओप्सन सही राजस्थान की किस गड को धारा धार गड की नाम से भी जाना जाता है तो राजस्थान की किस गड को धारा धार गड के नाम से भी जाना जाता है तो ये है चौमुहा गड चौमुहा गड को जिसको हम चौमु पुलिया भी कहते हैं और ये जैपुर के चौमु में है जैपुर के चौमु का गड को ही हम चौमुहा गड कहते हैं चांद बावडी कहां इस्तित है? चांद बावडी दोसा जिले के आभा नेरी में इस्तित है राजस्थान की कौन से संत और रामानंद के सिस्व ने अपने राज्य को त्याग कर गुरू मंडली में सामिल हुए तो यहाँ धन्ना जी, यह किसान जाट परिवार से है जम्भो जी दन्ना जी किसान जाट परिवार से है रामानंद के से से है जम्भो जी ये राज परिवार से संबंदित है और ये इनके गुरु गोरकनात है पीपा जी ये राज परिवार से संबंदित है और इनके से से रामानंद है रेदास जी जो एक रेदास जी एक गरीब परिवार से संबंदित है और ये भी रामानंद के सिस्से है तो गुरु मंडली अपने राज को त्याग करके गुरु मंडली धारण की थी तो वो हो जाएंगे संत पीपा जी संत पीपा जी का जन्म गागरोन की किले में होता है गागरोन के हैं संत पीपा जी लोक देवता गोगा जी के थान सामानत है किस पेड के नीचे पाए जाते हैं तो लोक देवता गोगा जी इनकी मूर्ती पर साप का चिन होता है और ये पांच पीर के नाम से भी पांचव फीर में भी इनका नाम आता है और इनके पेड़ इनके थान के उपर खेजडी का पेड़ होता है खेजडी के पेड़ के नीचे इनके थान होते हैं कुदरत सिंग को किस हस्त कलाम महारत के लिए पद्व सिरी से अलेंक्रित किया गया कुदरत सिंग सोने चांदी के वरतनों पर नकासी किया करते थे उनके गड़ाई करते थे तो इसको मीनाकारी कला कहते हैं और जैपुर की है मुहम्मद साहा और साहिव राम किस राजस्थानी चित्रकला सेली के प्रसिद्द चित्रकार थे तो मुहम्मद साहा और साहिव राम ये जैपुर चित्रकला सेली के प्रसिद्द चित्रकार थे दादू और उनके शिष्षयों की रचनाएं अधिकतर कि सवासा में पाई जाती तो इनकी रचनाएं पाई जाती है दादू और उसकी सिश्यों की रचनाएं डुनानी वहसा हम पाई जाती है यह यह पूर छेत्र की वहसा है डुनानी राजस्थानी उन्ट का बैग्यानिक नाम राजस्थानी उट का बैग्यानिक नाम है कैमिलस ड्रोमेडेरियस कैमिलस ड्रोमेडेरियस इस्थिरता के साथ विकास और आत्म निर्भरता किस योजना का लक्ष था तो ये था चतुरत पंच बर्शी योजना सौम अंबा कमला सौम अंबा ये सिसाई पर योजना है डूंगरपुर जिले की है निम्ल लिखित मैं से कौन हनुमानगड वे चूरू जिले के लिए जल का सरोत है अनुमानगड और चूरु जिले के लिए जल का स्रोत है चौधरी कुम्भा राम लिप्ट नहर तो हनुमानगड और चूरु जिले में और किसी से जल नहीं आता केवल आता है तो चौधरी कुम्भा राम लिप्ट नहर के जरिये आता है निम्न लिखित मैंसे कौन राष्टी राजमार्ग मैंसे कौन सा राजस्थान में अजमीर को बीकानेर से जोडता है वो है नह-89 यानिकी नावासी अगला है निम्न लिखित मैंसे किस खनीज की उत्पादन में राजस्थान का भारत में पहला इस्थान है तो उस खनीज का नाम है फेल्सपार फेल्सपार राजस्थान में भारत में राजस्थान का पहला इस्थान है फेल्सपार की उत्पादन में इस्टेट ओफ फोरेस्ट रिपोर्ट दोजार सत्रा के अनुसार राजस्थान राजी की पंजीकरत बंचेत्र का निम्न लिखित में से कौन सा प्रतीशत अंस आरक्षी सेर्णी के अंतरगत आता है 38.11% आता है सेर्गड बंचीव छेत्र निम्न लिखित में से किस जिले में इस्टेत है तो सेर्गड बंचीव छेत्र ये 12 जिले में है और सेर्गड की चोटी की बात की जाये तो ये माहूं टावो में है शिर्वी जिले में है तो चोटी तो है अरबली परवद माला की शेर्गड और जो सेर्गड बंचीव भ्यारण है ये 12 जिले में है और सेर्गड सेर्साम सूरी ने इसका मरमत करवाई थी इसकी आधार पर इसका नाम शेरगड पड़ा और इस शेरगड है बारा जिले में है शेरगड बारा जिले में है आदि बासियों के हरे सोनी के नाम से जाने जाने वाला ब्रक्ष है तो उस ब्रक्ष का नाम है बास बास को आदि बासियों का हरा सोना कहते हैं ओजोन दिवस कब मनाया जाता है ओजोन दिवस 16 सितंबर को मनाया जाता है यानि कि 16 सितंबर कहें तो सर्दी और बरसात की बीच में साथ सम्वनदेत तो बलूबेवी सिंड्रॉम में नीली हो जाती है और यह नाइट्रेट के कारण होता है थिनीज गाल सनी इसकांचर हो जाएगा अगला है राजे स्थान में थार मरस्तल से प्रभावित क्षेतर जनसंख्या का प्रतीशत कितना है तो थार मरुस्तल सी प्रवाविच छितर है 61% और जनसंख्या का प्रतीशत है 40% ऑप्सन भी इसका आंसर हो जाएगा रेड क्लिप रेखा राजस्थान में इसका विस्तार है तो यह पाकिस्तान और हिंदुस्तान को अलग करने वाली रेखा है यह है गंगा नगर जिले के हिंदुमल पोर्ट से लेकर बाडमीर के बरखाना भाखा सर तक है बाडमीर के बाखा सर तक इस्तित है राजस्थान का देशांतर विस्तार है 23 डिग्री 30 डेश से लेकर के तीस डिग्री 12 डेश तक 12 बिनट तक उत्तरी अक्षांस और 79 डिग्री 30 डेश से 78 डिग्री 17 डेश पूर्वी देशांतर में इस्तित है राजस्थान सेर परवत चोटी की उचाई तो सेर कहा पर है शिरोही में है तो सेर चोटी आबू परवत खंडपर है और इसकी उचाई है 1557 मीटर और यह गुरू सिखर के बाद में दूसरे नम्मर की है गुरू सिखर है 1722 मीटर होची राजस्थान के निम्न जिलों में से कौन से एक जिले में अरावली पहाडी का विस्तार नहीं है तो राजस्थान में अरावली परवत माला का मुख्य रूप से विस्तार साथ जिलों में है लेकिन जाल और जिले में नहीं है जाल और जिले में अरावली परवत माला नहीं है फुलवारी की नाल इस्तित है तो फुलवारी की नाल बहराणा प्रताब की कार्य इस्थली है और यह उद्यपुर जिले में इस्तित है निम्न लिखित मैं से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है गगर नदी को मरत नदी कहते हैं बहराट का यह पठार है नाग पानी नाग पानी अरावली प्रवत माला की चोटी है और इसकी उचाई है आठ सो सड़सट मीटर और यह सिरोई जिले में है सेर अरावली प्रवत माला की चोटी है और इसको हमने बताया था इसकी उचाई है पंद्रासो सत्यान मीटर है गुरु सिकर के बाद में दूसरी चोटी है आबु प्रवत पर है और शिरोई जिले में है नाग पानी दक्षिन पस्षिम अरावली में इस्तित है निम्न लिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है अलवर जिले में सावी रूपा रेल अलवर में सावी और रूपा रेल नदिया वहती है उद्यपूर जिले में बनास और वेडच नदी वहती है करोली जिले में जगर और गंभीरी नदी वहती है करोली जिले में जगर और गंभीरी नदी वहती है डूंगरपुर जिले में तो जो बानगंगा और मोरेल ये दोनों नदिया जेपुर जिले से निकलती है बानगंगा जेपुर दोसा और भरतपुर होते भी जमुना नदीम मिल जाती है और मोरेल जेपुर से होती भी सवाई म मादोपुर में बनास नदी में मिल जाती है तो यहां गलत मिलाया गया है ऑप्शन डी इसका अंसर हो जाएगा कौपेन बरगी करण के आधार पर निम्न लिखित में से कौन सा डूंगरपुर जिले के लिए आता है तो हमने बताया कि जहां केपिटर ए मिल जाता है वही डूंगरपुर जिले में आता है यानि कि आर्द चेतर में ऑप्शन ए इसका अंसर राजस्थान के किस जिले में सरव में बर्सा को ले करके अधिक्तम विसमता पाई जाती है राजस्थान के सरवादिक छेतर पर निम्न लिखित में से कौन से मरदा पाई जाती है तो एरिडो सॉल्स एवं एंटी सॉल्स मरदा पाई जाती है राजस्थान के अधिक्तम छेतर पर आर्थिक समिक्षा 2017-18 के अनुसार राज्य में राष्टिय बागवानी मिसन के लिए चैनित जिलो की संख्या है तो राष्टिय बागवानी मिसन के लिए चैनित जिलो की संख्या है 24 तो 24 जिलो का चैन किया गया था 2017-18 में निम्न लिखित में से कौन सी नदी कामधेनु नदी कहलाती है कामधेनु नदी कहा जाता है चंबल नदी को चंबल नदी को कामधेनु नदी कहते हैं निम्न लिखित मैंसे कौन सा एक राजस्थान में गन्ने का सबसे बड़ा उत्पादक है तो गन्ने का सबसे बड़ा उत्पादक जिला है गंगा नगर जिला है तो हमारे राजस्थान जीके के 50 कुश्चन पूरे हो जाते हैं लेवसी स्टेंड में 50 कुश्चन आते हैं और ऐसे ही कुश्चन राजस्तान की कोईशी भी एक्जाम हो जो राजस्तान जी के सम्मनित होते हैं वो आते हैं यह वीडियो आपको पसंद आया होगा वीडियो को लाइक करना और चेनल को सबिस्क्राइब करना